नमस्कार, India News Rajasthan देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। चक्रवात बिपरजॉय के गुजरात से राजस्थान की तरफ बढ़ने की वजह से गुरुवार रात से ही राजस्थान के कई इलाकों में बारिश जारी है। जालौर, सिरोही, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर और आसपास के इलाकों में शुक्रवार को अच्छी बारिश हुई। कुछ इलाकों में हवा की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा तक रही। मौसम विभाग के एक अधिकारी के अनुसार चक्रवात राजस्थान में गहरे दबाव के रूप में है और आगे चलकर अवसाद की श्रेणी में भी आ जाएगा। वहीं राजस्थान के कुछ हिस्सों में बारिश सोमवार तक जारी रहने की पूरी संभावना है। आपदा प्रबंधन और राहत विभाग के सचिव पीसी किशन ने बताया कि रेड अलर्ट को देखते हुए जिलों जहां बारिश को लेकर अलर्ट है में फिलहाल महंगाई राहत शिविर निलंबित कर दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि मूसलाधार बारिश के अनुमान के कारण जारी रेड अलर्ट को ध्यान में रखते हुए सभी एहतियाती तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। मुख्यमंत्री ने दो दिन पहले ही एक समीक्षा बैठक करके चक्रवात बिपरजॉय के प्रभावों से निपटने के लिए सभी तैयारियां पूरी रखने का निर्देश दिया था। संबंधित जिला कलेक्टरों ने चक्रवात का प्रभाव समाप्त होने पर महंगाई राहत शिविर, जिसमें राज्य सरकार की योजनाओं के लिए रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है और मनरेगा के तहत काम को निलंबित कर दिया था। चक्रवात बिपरजॉय तूफान और भारी बारिश की वजह से रेल यातायात भी प्रभावित हुए हैं। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण के अनुसार चक्रवातीय तूफान बिपरजॉय को ध्यान में रखते हुए उत्तर पश्चिम रेलवे की तरफ से संचालित गांधीधाम अमृतसर एक्सप्रेस को शुक्रवार और Amritsar Gandhidham express, Jodhpur Bhilri express, Valsad Bhildi express, Jodhpur Palanpur express, Jodhpur Palanpur express, Barmer Munabao express, Munabao Barmer express सहित कुल तेरह ट्रेनों को शनिवार के लिए रद्द किया गया है। चक्रवात का असर देखते हुए सीएम गहलोत ने सभी राजस्थान वासियों को सुझाव भी दिए हैं कि वो अपना ख्याल रखें। तेज हवा, बारिश और बिजली चमकने के समय में पेड़ों के नीचे और मकानों में शरण लेने से बचें और कच्ची दीवारों के पास न खड़े हों। इसके साथ साथ उन्होंने और भी सलाह दी है। आप सभी अपना ख्याल जरूर रखें। तमाम और भी बड़ी जानकारियों में बने रहने के लिए देखते रहिए India News Rajasthan. धन्यवाद।